सर ssc JE की प्रिपरेशन करते वक्त क्या NHPC की प्रिपरेशन भी हो जाएगी? हजार तरीके के जो बोलते हैं ना डाउट है ना बच्चों के दिमाग में आ रहे हैं। साथ ही साथ कुछ ऐसी क्यूरीज भी आ रही हैं फॉर्म को लेके, क्योंकि फॉर्म फिलिंग कल से स्टार्ट हो चुकी है, तो बहुत सारी क्यूरीज आती रहती हैं बच्चों के दिमाग में, तो सभी चीज मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूं एक एक करके। पहला जो इंपॉर्टेंट क्यूरी ये है कि भैया कौन सी ब्रांच एलिजिबल होगी, तो इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल, ईएनटीसी और IT, ये तीनों ब्रांचेस आपके, ये पांचों ब्रांचेस एलिजिबल है। उनके रिस्पेक्टिव जितनी post number of post, number of vacancies है, उन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल के रखी है और मैंने अपने वीडियो में ऑलरेडी बता के रखा है। नेक्स्ट यदि बात करोगे भैया डिप्लोमा होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए, तो फुल टाइम डिप्लोमा होना बहुत जरूरी है, otherwise you can not apply. Diploma plus degree यदि है तो ठीक है, वो भी चलेगा। नेक्स्ट बात है एक्सपीरियंस की, कौन सी एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो बच्चों देखो, जैसे बहुत सारे एग्जामिनेशन का जैसे भेल में आया और बहुत सारे नोटिफिकेशन देखने को मिले, वहां पे आपको एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट थी, पर यहां पे नहीं, कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। दिल खोल के फॉर्म भरो, कोई टेंशन नहीं होगी। नेक्स्ट है नेगेटिव मार्किंग, तो नेगेटिव मार्किंग है भाई, और लगभग 0.25 मार्क्स की आपकी नेगेटिव मार्किंग मिलेगी, हर क्वेश्चन पे वन मार्क मिलेगा, आपको अवार्ड मिलेगा, ठीक है। पर यदि आपका गलत होता है 0.25 की कटिंग हो जाएगी यहाँ पे, तो ये आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा नेगेटिव मार्किंग है, इस चीज को दिमाग में रखिएगा। नेक्स्ट है सैलरी कितनी होती है जो आपको बूस्ट देगा कि भाई हम पढ़ना है, गजब तरीके से लेके चलना है, तो उनतीस हजार से लेके एक लाख उन्नीस हजार तक होगा। डिपेंड करता है कि आपकी क्या पोस्ट है, क्या एलोकेशन है और क्या आप बोल सकते हो कि आपको अलाउंसेस वगैरह आपको देखने को मिल रहे हैं वहां पे। नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा। सीबीटी के थ्रू डायरेक्ट है, मस्त तरीके से आप सीबीटी दीजिए, अच्छे से क्वालिफाई करिए और आपका डायरेक्ट फिर सिलेक्शन है। थोड़े छोटे मोटे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो वैसे भी हर जगह होते हैं। नेक्स्ट यदि हम बात करें कट ऑफ का, क्योंकि लास्ट 2022 का ये कट ऑफ मैं लेके आया हूं, तो इलेक्ट्रिकल में आप देख सकते हैं 142 का गया था अनरिजर्व्ड में, ईडब्ल्यूएस में एक सौ सैंतीस का गया, एक सौ उनतालीस का इसमें गया और एक सौ सत्ताईस का गया। ऐसे ही बच्चे यदि आप लोग इसमें देखोगे सिविल इंजीनियरिंग में तो एक सौ उनचास, एक सौ सैंतालीस ईडब्ल्यूएस के लिए, एक सौ पैंतालीस ओबीसी, एक सौ पैंतीस एससी के लिए। मैकेनिकल में देखोगे तो 156 सबसे ज्यादा गया था, 154, फिर 154 उसमें ओबीसी में, मतलब ईडब्ल्यूएस ओबीसी दोनों में सेम था, एससी कैटेगरी में 147 गया था। तो यदि हम इलेक्ट्रिकल ब्रांच की बात करें तो 142.42 लगभग ssc JE जैसा ही सिमिलर आपको कुछ देखने को मिलता है। तो हम प्रिपरेशन, क्या ssc JE की प्रिपरेशन हमारे काम आएगी भाई NHPC में? डायरेक्ट बताइए सर। तो कल से तीन चार कॉल आ चुके हैं इसको रिगार्डिंग, तो मैं आप सभी का डाउट क्लियर कर देता हूं। 140 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट वाइज हैं, जैसे फॉर एन एग्जांपल आपके इलेक्ट्रिकल के हैं तो इलेक्ट्रिकल बेस रहेंगे, मैकेनिकल मैकेनिकल और सिविल सिविल, इस तरीके से। 30 क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस है और 30 क्वेश्चन आपका रीजनिंग एबिलिटी। एसएससी में क्या था? एसएससी में 50 क्वेश्चन रीजनिंग, 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस और 100 क्वेश्चन आपके थे जो आपकी electrical branch, civil, electric, mechanical branch से रिलेटेड थे।
सब सेम वैसा ही है। टोटल जो काउंटिंग है ना वो 200 क्वेश्चंस की है। और क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ ज्यादा कैसे जा पा रहा है, क्योंकि यहाँ पे टेक्निकल वाला पोर्शन बहुत बच्चों का अच्छा स्ट्रांग रहता है, क्योंकि उतनी अच्छी प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो 140 मार्क्स में आपको एनी हाउ होना है। आप यदि अच्छे से बच्चा पढ़ रहा हो 110 तो कैसे भी फोड़ सकता है, 110 तो कैसे भी फोड़ सकता है। रीजनिंग में आप लोग 30 से 25 तक फोड़ सकते हो। तो एक्सपेक्टेड आप अभी मान के चलिए 145 तक तो आपको लाना ही पड़ेगा सेफ स्कोर की तरफ। अब देखिए सिलेबस कैसे यहां पे हेल्प करेगा, रीजनिंग और आपका जनरल अवेयरनेस, वो बाकी सब कुछ सेम, उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं, जैसा ssc JE का वैसे ये भी है। मेन क्या है यहाँ पे, जब हम ssc JE के सिलेबस बात करते हैं तो छह कोर सब्जेक्ट ही हैं, ज्यादा उन्हीं से ही आते हैं, बाकी अवॉइड कर दिए जाते हैं ssc JE की तरफ से। बट यहाँ पे जो कोर सब्जेक्ट तो हैं, बट उसके साथ साथ में आप देखोगे कि कंट्रोल सिस्टम इंक्लूड किया गया है, इलेक्ट्रॉनिक्स वाला पोर्शन थोड़ा सा इंक्लूड किया गया है, बाकी तो सब कुछ सेम है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत कम ssc JE में कभी कभार पूछा गया, पर इसमें अच्छा पूछा जाता है, मैंने देखे पेपर इसके। माइक्रोवेव एंड कम्युनिकेशन के छोटे मोटे पोर्शन आपको यहाँ पे ऐड किए जाते हैं, बाकी आपका माइक्रो प्रोसेसर भी यहाँ पे पूछा जाता है। तो आपको ये अल्टीमेटली ये कुछ सब्जेक्ट हैं जो एक्स्ट्रा में आपको पढ़ने पड़ेंगे। बाकी यार रेस्ट ऑफ द पैटर्न या सब कुछ देखोगे तो कहीं ना कहीं बहुत कुछ सिमिलर है ssc JE के। तो भैया हाँ, ssc JE की प्रिपरेशन आपको NHPC की प्रिपरेशन में भी हेल्प करेगी। So all the very best, लग जाइए अभी से, कुछ ही महीनों में इसका एग्जामिनेशन डेट भी आ सकती है, लेट मत करिए, बाद में पछतावा होता है कि यार हमारे पास टाइम भी था हम खराब कर बैठे। तो ऑल द वेरी बेस्ट, लगे रहो और मौज करिए, अच्छे से पढ़िए। Bye bye.